आप इस तरह से अपने घर में ऐसे पंचागनी बना सकते हैं और इससे लाब उठा सकते हैं ये 6 त्रिकोण 6 चक्रों को दर्शाते हैं आप इसे दिन में बस 6-8 गंटे तक जलाईए और आकाशेक तत्व प्रबल हो जाएगा अगर बीमार लोग हैं, बड़ती उम्र के बच्चे हैं, बुढ़े लोग हैं तो ये उनके लिए चमतकार करेगा हर इंसान चाहता है कि उसके पास अपना खाना हो और अपना पानी हो जहिर है अगर आप बगल में बैठे किसी विक्ति से नफरत करते हैं, तो आप अपनी हवा भी चाहेंगे जब आप देखते हैं कि आपके आसपास हर कोई अपने विकास और परम संभावना के प्रती उतना गंभीर नहीं है जितने आप हैं, तो आपको अपनी खुद की आग भी चाहिए होती है आप सारवजने कगनी के पास नहीं बैठना चाहते एक साधू कभी भी ग्रस्तों के साथ आग के आसपास नहीं बैठेगा, वो उनके साथ बैठना नहीं चाहता वो उस तर पर उन लोगों के साथ समवाद नहीं करना चाहता, जो शारिरिक क्रियाओं में लिप्त है इसलिए उनको अपनी ही आग चाही होती है वो सिर्फ उन शक्तियों से समवाद करना चाहते हैं जो उनसे परे हैं समवाद करना मतलब बोलना नहीं है वो बाकी लोगों से बात कर सकते हैं लेकिन वो नहीं चाहते कि उनके उर्जा हर किसी के साथ घुल मिल जाए वो नहीं चाहते कि उनके भीतर का सोक्षन पहलू, उनकी उपस्थिती और आस्तित्व का सोक्षन पहलू विभिन लोगों के साथ मिल जाए क्योंकि जब आप आग के आसपास बैठते हैं तो किसी ना किसी तरह आप एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं आप ऐसा नहीं होने दिना चाहते अगर आप एक विशेश दिशा में काम कर रहे हैं तो एक साधू जिसने अपने जीवन पर एक खास महारत हासिल कर ली है किसी और के साथ बैठना नहीं चाहता उसको अपनी खुद की आग चाहिए होती है और वो उसके साथ बैठना चाहता है क्योंकि वो सिर्फ ईश्वर के साथ समवाद करना चाहता है किसी और के साथ नहीं इसलिए अपनी अलग धूनी होती है और ये धूनिया कई तरीकों से जलाई जाती थी मूल धूनी उश्रणी में आती है जिसे कहते हैं पंचाग्णी पंचाग्णी साधनाएं होती है पंचाग्णी मंत्र है पंचाग्णी क्रियाएं है हम आपको आपके घर में एक छोटी सी पंचाग्णी के साथ प्रयोग करा सकते हैं आप देख सकते हैं, आप अपने घर को कैसे रुपंदित कर सकते हैं, मान लिजे कि आप ध्यान करने के लिए एक स्पेस बनाना चाहते हैं, आपके घर पर या मान लिजे कि आपके घर में बुढे लोग हैं या बचे हैं, या कोई है जो बीमार है या बस सामान्य सहायक वातावरण के लिए भी आप ऐसा कर सकते हैं ऐसा करने के लिए पांचों मूल भूत तत्यों का उप्योग कर सकते हैं मैं कोई बहुत बड़ा आर्टिस्ट नहीं हूँ पर मैं कोशिश करता हूँ झाल बड़ा आर्टिस्ट नहीं हूँ झाल भी आर्टिस्ट नहीं हूँ झाल बड़ा हैं ensuringट हites सकते हैं को झाल भी आर्टिस्ट नहीं झाल भी आर्र नहीं हूँ झाला भी आर्टिस्टिस्ट वंल अ कि दोन भी आर्टिस्ट नहीं हूँ झाल नहीं हूँ झाल cleaner तो आप बस चार त्रिकोन बनाईएगा तो उपर की और देखने वाले त्रिकोन दो नीचे की और देखने वाले त्रिकोन मालीजे आपने इसे 10 बाई 10 फुट की जगा दी है या 6 बाई 6 फुट की जैसी भी जगा आप बनाना चाहते हैं और बीच के दो त्रिकोन एक दूसरे को काट रहे हैं ताकि ये अनाहत का एक तारा जैसा बन जाए आप इसे आटे से बना सकते हैं चावल के आटे से या आप इसे अनाजों से बना सकते हैं यूँ कहिए कि दालों से या सिर्फ चावल से आप बस एक धाचा बना सकते हैं या इसे भर सकते हैं मैं तो पूर्बात ये है कुछ ऐसा जो पृत्वी से जुड़ा हो आप ऐसा करने के लिए महीन लाल मिट्टी का भी उपयोग कर सकते हैं तो यहां को लुद मिलाकर छे त्रिकोण हैं यह चे प्रिकोण छे चक्रों को दर्शाते हैं क्योंकि सातवाँ वाला ऐसा नहीं है जिसे आप ऐसे प्रभावित कर सकते हैं यह चे चक्र हैं और पांच तत्वे हैं और पांच अलग-लग अग्णिया हैं तो आप एक प्लेट लीजेगा बेतर होगा कि तांबे की प्लेट हो या किसी भी धादू की प्लेट हो सकती है इससे पानी से भर लीजे और उसमें आप एक दिया रखे घी का एक दिया या वनस्पती तेल का दिया अच्छा होगा कि तिल का तेल हो तिल गर्मी पैदा करता है सर्दियों में पूरे दक्षन भारत में लोग बहुत सारे तिल खाया करते हैं ताकि शरीर के अंदर गर्मी पैदा हो ये भारी मांतरा में गर्मी पैदा करता है तो तिल का तेल या घी या कोई अन्य वनस्पती तेल के पांच दिये और इसके आसपास पानी आप बस इसे दिन में 6-8 घंटे तक जलाईए ये जगा एक निश्चित स्तर की आभा एक खटा कर लेगी और आकाशिक तत्व प्रबल हो जाएगा अगर बीमार लोग हैं, बढ़ती उम्र के बच्चे हैं, बुढ़े लोग हैं तो ये उनके लिए चमतकारिक रूप से काम करेगा या अगर आप ध्यान करना चाते हैं, आप ध्यान करने के लिए एक जगा बनाना चाते हैं ये खुपसूरती से काम करेगा आप ऐसे बस आप बस ऐसे अपने लिए इस तरह की जगा बना सकते हैं हर रोज अगर आप इने सिर्फ 6-8 घंटे तक जला लें और फिर आप इसे हटा सकते हैं और वहाँ बैठ सकते हैं या आप इसे एक पर्मनेन चीज भी बना सकते हैं आप इने किसी प्रकार की शीट पर रख सकते हैं ताकि आप इने हटा सके हैं और आप जब बैठना चाहें तो बैठ सके हैं अब आप इसे रख सके हैं या आप इनके साथ बैठ सकते हैं कोई समस्या नहीं है आप असे से वैसे भी छोड़ सकते हैं और इसके साथ बैठ सकते है ये बहुत सारे लाब दे सकता है, क्योंकि ये पंचागनी प्रणाली को मैनेज करने का एक तरीका है, अगर कोई उससे जुड़े मंतरों को और क्रियाओं को सीखना चाता है, तो ये संभव है, लेकिन इसमें एक अलग स्तर की सहभागिता और ध्यान की जरूरत होगे, लेकिन ये कुछ ऐसा है जो हर कोई कर सकता है, तो आप अपने घर में इस तरह से पंचागनी बना सकते हैं और उससे लाब उठा सकते हैं, सद्गुरु इतने अनुष्ठान वाले क्यों हो रहे हैं, उन्होंने उमें बताया था कि किसी भी अनुष्ठान की जरूरत नहीं है, सब भीतर की इस सरवागनी को बनाए रखते हैं, जो ब्रम्हांड में हर चीज को छूती है, तो उनमें से किसी भी चीज की आवशक्ता नहीं है, जहां बैठे वही सबसे उप्युक्त स्थान है, आपकी उपस्थिती ही इन सारी व्यवस्थाओं की तुल्ला में लाखों गुना बहतर काम करेगी, लेकिन अगर आपके पास वो नहीं है, तो बाहर से साहता लेने में कुछ गलत नहीं है, अगर आप ऐसी स्थिती में हैं कि आपके होने का तरीका आपके आसपास की किसी चीज से प्रभावित नहीं होता, तो आपको किसी अनुष्ठान की जरूत नहीं है, आपको कुछ नहीं चाहिए होगा जो भीतर है वो सब समाल लेगा